हलो फ्रेंट्स आजादी के इस पावन पर्व की आजादी के इस अमरित महुत्साव की आप सब लोगों को बहुत-बहुत सुपकाम नहीं तो डियर इसी उपलक्स में गेट अकाडमी आप लोगों के लिए लेके आ रहा है डी टी पी डिसकेशन ठू प्रोब्लम्स और इसमें हम mechanical engineering के बहुत रीन ट्रिपल फोर क्वेशन सौल करने वाले हैं यह जो ट्रिपल फोर क्वेशन होंगे यह mechanical engineering technical subjects के होंगे तो गेट 23 aspirants के लिए यह बहुत important होने वाला एडियर और इसमें mechanical अब यह जो questions होंगे यह सारी subjects के होंगे आपका Mechanical Engineering का जो भी technical subject है अपका thermal part हो गया डेजाइन पार्ट हो गया और production वाला पार्ट हो गया manufacturing वाला उन सारी subjects के questions कराये जाएंगे ठीक है और इसमें सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए कल से लेके आ रहा हूं Engineering तर्मोडाइनमिक्स बेसिक थर्मोडाइनमिक्स ठीक है जिसमें मैं बेसिक थर्मोडाइनमिक्स के बहतरीन 40 questions आप लोगों के साथ discuss करने वाला हूं और इसमें सिर्फ question discussion ही नहीं होगा हमारा मेन मोटो है कि question के साथ साथ आपको concepts भी detail में समझाया जाए ताकि questions और concept आपके पूरे अच्छा से clear हो तो dear यह जो series है यह आप लोगों के लिए इसलिए भी important हो जाती है क्योंकि यह series लगबग एक महिने चलेगी इसमें हम सारे subjects के triple four questions solve करवाएंगे और इसमें आपके सारे subjects के revision होने वाले बात समझ में आ रही है तो questions के साथ साथ आपका बहतरीन तरीके से revision होने वाला है और कल मैं आप लोगों के लिए basic thermodynamics लेके आ रहा हूं 16th of August से दोपहर में दो बज़े आप मेरे साथ जुड़ना ना भूले और आप लोगों को गेट अकाडमी मेसी चैनल पर लाइव रहना है दो से चार बेसिक thermodynamics इस इट क्लियर तो कल मिलते हैं डियर और यह सीरीज आप लोगों के लिए बहुत important है अपने friends को जो भी student 23 का preparation कर रहे हैं सब लोगों को यह message जरूर पहुंचाए तो चलिए तो कल मिलते हैं तब तक के लिए टाटा बाय बाय थैंक यू जै भारत जै हिंद जै हिंद थैंक यू